Arthritis या गठिया एक प्रकार के जोड़ों की सूजन होती है। यह एक या एक से अधिक जोड़ों को प्रभावित कर सकती है। साठ वर्ष से अधिक उम्र के लोगों के बीच अक्सर ये बीमारी पाया जाता है। हालांकि बच्चों या युवा में भी ये विकसित हो सकता है।
गठिया एक लक्षण है और सिम्टम है दर्द। गठिया अस्सी प्रकार का होता है आयुर्वेद में, अकॉर्डिंग टू आयुर्वेद। तो अस्सी प्रकार जैसा मलेरिया क्रोनिक होने के बाद बुखार नहीं आता, वो भी एनीमिया करके वीकनेस बना के जोड़ों में बदन में दर्द होता है। तो ये ऐसी मलेरिया भी एक गठिया का, क्रोनिक मलेरिया भी एक गठिया का लक्षण है। और साइंटिफिकली देखा जाए मॉडर्न वर्ल्ड में तो गठिया चार टाइप का होता है। जैसा आर एफ फैक्टर पॉजिटिव निकलेगा, C R P, E S O और ई एस आर। और एक है गठिया का मॉडर्न सोसाइटी में डायग्नोसिस में डी सी इसिनोफिल आता है, वो भी गठिया का सिम्टम है। और ये सब लक्षण है। क्यों हुआ उसको पता करना और उसको ट्रीट करना सब अलग अलग है। पहले पता करना है, पता करने के बाद उसका सोल्यूशन निकल जाता है अपने आप नेचुरल वे में। जैसा गर्म पानी किसी का सेक दें, किसी को ठंडा पानी सेक देने से भी, एग्जाम्पल बता रहा हूँ, बहुत कॉमन चीज है कि हम कहीं से टायर्ड होकर, धूप का टाइम में टायर्ड होके आएंगे, ठंडा पानी में पैर हाथ धो देने से फ्रेश लगता है, ब्लड सर्कुलेशन किसी का हो जाता है। और आपका इन जनरल ठंडा का सीजन में मसल जो गठिया होता है उसमें सरसों का तेल हो और गर्म पानी देने से ठीक होता है। तो ये सब सिंबल है। और जो जोड़ों में होता है यूरिक एसिड एक पार्ट है, यूरिक एसिड वो पार्ट है और यूरिक एसिड प्रोटीन से होता है, यूरिक एसिड प्रोटीन है। और जैसा दालचीनी और शहद उसका कॉमन चीज है, उसको खाने से, गर्म पानी पीने से भी गठिया ठीक होता है। और ये मेनली देखा गया हमारे तरफ से कि क्रोनिक से क्रोनिक पेशेंट तो मेरे पास आते हैं, चाहे एम्स से वेलोर से लौटे हुए साल साल भर का, तो उनको बताते बताते पहले किसी में अच्छा लगता है उसको पता करना है, या किसी को उस क्या करने से उनको बुरा लगता है उसको पता करेंगे तो फिर वही बुरे से उसका ठीक तो हो रहा है हो रहा है वही बुरे से भी उसको धीरे धीरे बैलेंस करके लगाने से उसी से ठीक होता है। एग्जाम्पल, आज एक पेशेंट आया था, उसका गठिया का, वो क्या करता है ना, दिन में बीस बार चाय पी रहा है। तो ये पता चला चाय पीने से उसका गठिया ब्लड सर्कुलेशन हो रहा है, निकोटीन तो है ही, ब्लड सर्कुलेशन हो रहा है, उसको आराम लगता और दर्द भी घटता। कैसा घटता ना, उसको ये ठंडा का सीजन में भी ठंडा का पानी देने से उसको अच्छा लगता है। ये अजब चीज टाइप का पेशेंट है और मोटा है। तो मुझे पता करते करते देखा टेस्ट की सब नॉर्मल है और इन जनरल इन्फेक्शन तो है नहीं उसका, ई एस आर भी है नहीं, तो infection R S R भी नेगेटिव आएगा और हेल्दी है तो मोटा है। तो पता चला कि ये क्रोनिक एमओआईसिस है, इंडाइजेस्टेड फूड पार्टिकल से है। तो इसे पता करना, पहचानना, उसके बाद पहचानने के बाद उसका सोल्यूशन है ही, चाहे दवाई सब आज मिल भी नहीं रहा है और उसको ट्रीट करने का प्रोसीजर को बैलेंस करना, उसको दवाई ढूंढना, पहचानना, ये सब महीना भर लग जाता है। पहचान लिया तो ठीक होगा, उसको पहले से बता दिया हो कि भाई पहले इन जनरल जिसे ठंडा पानी में घसते रहा और गर्म पानी, ठंडा पानी घसेगा, गर्म पानी पीने से या गाय का मूत्र घसने के लिए अभी बोला हूं मैंने, उसी से भी अच्छा लग रहा है, बोल रहा है। इसी गठिया एक सिंबल है और क्यूरेबल है, पता करना ऑलमाइटी का ब्लेस है। और डॉक्टर से डॉक्टर साइंटिफिक टेस्ट कर सकते हैं हम लोग, और किसी से अच्छा लगता है किसी से बुरा लगता है, वो उसी को पता करना है। और आज घर घर में जो अस्सी परसेंट लोग गठिया में अफेक्टेड है, उनका उसका मेन कारण है कि हमारा रहन सहन।
आप अगर अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो जल्दी से इसे सब्सक्राइब कर लीजिए। नीचे दिया गया लाल बटन को क्लिक कीजिए, बेल बटन को भी क्लिक कीजिए। इससे हमारी नई वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाएगी। वीडियो को लाइक करने के साथ साथ इसे फेसबुक और व्हाट्सएप ग्रुप में शेयर कीजिए।
और आज घर घर में जो अस्सी परसेंट लोग गठिया में अफेक्टेड है, उनका उसका मेन कारण है कि हमारा रहन सहन। जैसा अभी मैं मैं जहाँ पे बैठा हूँ वो मार्बल का है, ठंडा का सीजन है, खाली पैर में बैठे हुए हैं, स्टील का मॉडर्न चेयर में बैठे हुए हैं, पे, पेट को गर्म करता है मॉडर्न चेयर, और मार्बल का करता है पैर को ठंडा कर रहा है। और हम फिर ढाक होके सोते हैं, जो मॉडर्न गद्दी हो ये सब यूज करता है, पेट को गर्मी करता है। ये जो बायोकेमिकल चेंज हो रहा है, इसी से पहले क्या करता है, कोई भी डिजीज होने से पहले आपका पेट को कॉन्स्टिपेशन बनाता है, एसिड क्रिएट कराता है। पेट को साफ करें और प्रोसेस ऑफ ट्रीटमेंट में जाए, स्टेप बाय स्टेप जाए, डॉक्टर का सलाह ले, जो या जो बुढ़ापे लोग हैं, जो एक्सपीरियंस है, या जो पेशेंट है ठीक हुए उनका सलाह ले पहले गांव देहात में, वो लोग बड़ा डॉक्टर है भाई। हाँ,
arthritis या गठिया के पीछे यूरिक एसिड का बड़ी भूमिका रहती है। यूरिक एसिड का कण घुटनों या अन्य जोड़ों से जमा हो जाती है। इससे जोड़ों में पाए जाने वाले कार्टिलेज टिश्यू को क्षति पहुंचती है। कार्टिलेज टिश्यू की मात्रा में कमी से कई प्रकार की गठिया होती है। जोड़ों में दर्द से रोगी का बुरा हाल रहता है। इस रोग में रात को जोड़ों का दर्द बढ़ती है और सुबह अकड़न महसूस होती है। इसकी पहचान होने पर इसका जल्दी से जल्दी इलाज करना चाहिए, अन्यथा जोड़ों को बड़ा नुकसान हो सकता है। सीढ़ियों पर चढ़ना मुश्किल हो सकता है।
और गठिया कोई स्पेशल डिजीज नहीं है, क्यूरेबल है। कारण को पता करें, जो कारण से हो रहा है उसको अवॉइड करें। अच्छा, आज गठिया का एक मेन कारण है चीनी भी, जो रहन सहन मार्बल का घर है, एसी है और धूप में आ रहे हैं, एसी में बैठ जा रहा था, धूप में आ रहे हैं, ठंडा पानी पी दे रहे हैं, ये सब बायोकेमिकल चेंज है। ये सब गठिया आज का दिन में गांव देहात में या टाउन में भी देखें तो किसी के पास है, ये बड़ा दर्द हो रहा है, ये हो रहा है, ये हो रहा है, ये सब लक्षण है।
arthritis या गठिया होने पर शरीर में कुछ लक्षण दिखने को मिलता है, जैसे कि जोड़ों में दर्द, जकड़न और सूजन। गठिया के दौरान प्रभावित अंग लाल पड़ सकती है। आप घुटनों, कूल्हे, कंधे, हाथ या पूरे शरीर किसी भी जोड़ों में गठिया के दर्द अनुभव कर सकते हैं। आपको थकान हो सकती है, भूख में कमी महसूस कर सकते हैं। गठिया के तीव्र आक्रमण से बुखार भी हो सकता है। arthritis एक गंभीर बीमारी है जिसका उपचार समय रहते करना बेहद जरूरी है। संतुलित आहार और सरल जीवन शैली से आप खुद को इस रोग से दूर रख सकते हैं। आमतौर पर गठिया के रोगी सूजन को कम करने वाले दवाओं पर निर्भर रहते हैं, लेकिन ये बीमारी का स्थायी समाधान नहीं है, क्योंकि इन दवाओं के कई तरह का साइड इफेक्ट्स भी हो सकते हैं। इस तरह सर्जरी, एक्यूप्रेशर, मालिश से गठिया की इलाज किया जाने का दावा किया जाता है, लेकिन आयुर्वेद और Natural treatment से इसका परमानेंट इलाज हो सकता है।